गाजियाबाद के गाँव में सरपंच का चुनाव होने वाला था। इस बार चुनाव में महिलाओं की सीट थी। टुनटुनी चिड़िया गाँव के पक्षियों में रजाइयाँ बंटवाती है।
टुनटुनी, ये मैं क्या सुन रहा हूँ? तू प्रधानी का चुनाव लड़ रही है?
हाँ मामा, सही कहा आपने।
लेकिन ये चुनाव के चक्कर अच्छे नहीं होते। ये सब तो पैसों का खेल होता है बेटा। हमारे पास तो इतने पैसे भी नहीं है।
मामू, आप फिक्र मत कीजिए, मेरी कालू कौवे से बात हो गई है। वो कह रहा था कि चाहे जो भी हो जाए, जो गांव की पुरानी प्रधान सुंदरी देवी को वो प्रधान बनने नहीं देगा, क्योंकि उसने कभी गांव में किसी का भला नहीं सोचा, वो सिर्फ अपने बारे में सोचती है।
बात तो तू सही कह रही है। वह जब से प्रधान बनी है, उसने आज तक किसी भी जंगल वाले की कोई मदद नहीं की। बस अपनी कोठी गाड़ियाँ यही बनाती गई हैं। लेकिन एक बात बता, हम पैसे कहाँ से लाएँगे?
मामू, आप फिक्र मत कीजिए, कालू ने कहा है कि मुझे बस चुनाव में खड़ा होना है और आगे जाकर एक अच्छी प्रधान बनना है, बाकी सारे पैसे तो वही लगाएगा।
अगर ऐसी बात है तो ठीक है, तू ज़रूर लड़। बस हमारे घर की इज़्ज़त का ध्यान रखना बेटा, क्योंकि तेरे माँ बाप ने जाते समय तुझे मेरे ही हाथों में सौंपा था।
आप बिल्कुल फिक्र मत कीजिए, मैं कोई गलत काम नहीं करूँगी।
दूसरी तरफ़ कालू अपने दोस्त जग्गू कालिया के साथ खेतों में सोया होता है और वो नींद में बड़बड़ाता है।
टुनटुनी प्रधान जिंदाबाद, टुनटुनी प्रधान जिंदाबाद। मामू, देखो, मैंने कहा था ना, अब आप मेरा टुनटुनी से निकाह कर दीजिए।
गुरुजी, आपको लगता है टुनटुनी से निकाह करना इतना आसान है? क्या उसका मामू इतनी आसानी से होने देगा?
टुनटुनी प्रधानी जीतेगी और मैं तुरंत उसके मामू से टुनटुनी का हाथ मांग लूँगा।
तो गुरुजी, हमें इसके लिए पूरी मेहनत करनी होगी।
टुनटुनी को जिताने के लिए हमें सबसे पहले दुश्मन की सारी खबर रखनी होगी। शाम, दाम, दंड भेद सारे ही तरीके अपनाने होंगे। तो चलो, चलते हैं गाँव में।
दूसरी तरफ़ बबली कबूतरी अपने घर के दरवाजे पर बैठकर अपनी बहन से कहती है,
मैं नहीं लड़ रही ये चुनाव।
तू ऐसे क्यों कह रही है? तू तो पर्चा भर के आई है।
पर्चा तो भराई हूँ, लेकिन अब सोच लिया है कि मैं कोई चुनाव नहीं लड़ूँगी। मैं अपना नाम वापस ले लूँगी। बहुत हो गया ये रोज का नाटक।
कालू बाहर खड़ा होकर सब सुन रहा होता है।
अगर ये चुनाव नहीं लड़ेगी तो हमारा तो बहुत नुकसान हो जाएगा। बबली प्रधान जिंदाबाद, बबली प्रधान जिंदाबाद।
गुरुजी, जब आपने इसे प्रधान बोल ही दिया है तो ज़रूर जीत जाएगी।
फिर बबली उसकी बहन लूसी दोनों बाहर आते हैं।
अरे मैं नहीं लड़ रही चुनाव, हमारे घर में तो रोज की लड़ाई है।
मुझे एक बाबा ने बताया है कि बबली के घर में प्रधानी जानी चाहिए और तू ये सोचती है कि प्रधान बन जाएगी तो घर का काम कौन करेगा।
अच्छा तो ये बात है, लेकिन अगर मैं चुनाव में हार गई तो ना घर की रहूँगी ना घाट की।
तू तो रही पागल की पागल, तेरा कुछ नहीं हो सकता, तेरे को बोलकर कोई फ़ायदा नहीं, मैं जा रहा हूँ।
रुक जा, इतने विश्वास के साथ बोल रहा है तो मैं ज़रूर लड़ूँगी चुनाव।
ये हुई ना बात, अब तेरी बात में कुछ वज़न लग रहा है। मुझे तेरी सीट को मज़बूत करने के लिए बड़े काम करने हैं, तू जल्दी से जा और पच्चीस हज़ार लेकर आ।
पच्चीस हज़ार किस बात के?
जो तेरे खिलाफ है उनको पैसे देकर ही तो तेरी तरफ़ करना होगा।
मैं क्यों दूँ पैसे? एक तरफ़ तो तू कह रहा है कि बाबा ने तुझे बताया है कि मैं ही चुनाव जीतूँगी, फिर तू पैसे क्यों मांग रहा है?
बाबा ने ये भी बताया है कि तेरे दुश्मन पैसों से बड़े ताकतवर हैं और वे पैसे खर्च करके तुझे हराने की पूरी कोशिश करेंगे।
अगर ऐसी बात है तो मैं पैसों में आग लगा दूँगी, अभी लेकर आती हूँ पैसे।
बबली कबूतरी कालू को पैसे दे देती है।
बबली प्रधान जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। अपने लिए पाँच छह अच्छे सूट बनवा ले चुनाव के प्रचार में जाने के लिए। बाकी तेरे पोस्टर मैं बनवा दूँगा, उसके लिए पैसे अलग से दे दे मुझे।
अलग से कैसे पैसे? पच्चीस हज़ार की जगह तीस हज़ार दिए हैं।
ठीक है ठीक है, पोस्टर के खर्चे का बाद में देख लेंगे। अब मुझे बहुत काम करना है, जाने दो। बबली प्रधान जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद।
बबली प्रधान जिंदाबाद करते हुए वो वहाँ से आगे निकल पड़ता है।
कालू पूरा माहौल बना देगा, तुझे प्रधान भी बनवा देगा।
गुरुजी कमाल हो गया, एक मिनट में तीस हज़ार।
चलो सुंदरी प्रधान के घर। सुंदरी प्रधान जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। सुंदरी प्रधान जिंदाबाद।
सुंदरी प्रधान जिंदाबाद करते हुए वो दोनों सुंदरी प्रधान के घर पहुँच जाते हैं।
मेरे टक्कर का इस पूरे गाँव में कोई नहीं है। प्रधानी का चुनाव तो मैं ही जीतूँगी।
हाँ सुंदरी प्रधान, तुम बिल्कुल ही सही कह रही हो, तुम ही जीतोगी। मैं तो स्कूल में खड़ा होकर सारे वोट तुम्हारे ही नाम पर डलवाऊँगा। मेरा बस चले तो सबको भगाकर खुद ही तुम्हारे नाम पर वोट डाल दूँ।
कालू तू याद रखना मुझे।
इसमें याद वाली क्या बात है, मेरे दादा परदादा, इसके दादा परदादा सब हमेशा से ही तेरे साथ हैं।
बस कालू तूने कह दिया, तेरा साथ है तो आधा चुनाव तो मैं अभी जीत गई। अब तू एक काम कर, थोड़े कंबल ले जा और गाँव में बंटवा दे।
सुंदरी प्रधान, हम ऐसे ही किसी के पास नहीं जाते और किसी के साथ खड़े हो गए तो उसे जिताकर ही छोड़ेंगे। सही कहा ना जग्गू कालिया? तो बोलो सुंदरी प्रधान जिंदाबाद। बस तुम तो अपनी प्रधानी पक्की समझो।
वैसे तो मुझे खुद पर पूरा विश्वास है, अब तुमने कह दिया तो विश्वास और पक्का हो गया।
अरे, हम जो बताने आए थे, वो तो भूल ही गए। मेरे पास बबली आई थी, नोटों की थैली लेकर। हमने वो पैसे नहीं लिए। जब उसको वोट ही नहीं देना है तो थैली क्यों लेना है?
अच्छा किया, अगर तेरा समर्थन मिल गया कालू तो मुझे हराने वाला कोई नहीं है।
तुझे समर्थन चाहिए या वोट चाहिए? बस समर्थन तो हम तेरे लिए ले ही आएँगे, और जो वोट नहीं देगा, उसे खिला पिला कर तेरी तरफ़ कर देंगे।
मुझे तेरे से यही उम्मीद थी कालू, तू जिस चीज़ पर हाथ रख देगा, वो तेरी होगी। बस एक बार मुझे चुनाव जीत जाने दे, जिस चीज़ की भी ज़रूरत हो, आकर ले जाना।
तेरे घर का तो मैं पानी भी नहीं पीऊँगा। तुझे वोट देने के लिए मैं तेरे से कुछ लूँगा क्या? वह तो जब मैं गाँव में निकला तो दो चार पक्षियों ने पूछा कि भाई किसे वोट डालना है? कुछ खिला पिला दो, उसके लिए मैं तेरे से पैसे लूँगा, उनको खिलाने पिलाने के लिए और तेरी तरफ़ करने के लिए, वरना मैं तो एक पैसा ना लूँ।
कालू, जब तेरे जैसे लोग मेरे फेवर में है ना तो मैं ही जीतूँगी चुनाव।
अरे वो हरिया तोती आई थी मेरे पास पैसे लेकर कि मैं और अपना अपने साथ वाले वोट उसे दे दूँ। मैंने तो सीधा ही मना कर दिया कि मैं नहीं लूँगा पैसे। जब वोट उसे नहीं देना तो उसके पैसे क्यों लेना?
ठीक किया तूने।
मैंने उसको साफ़ साफ़ कह दिया कि इतने पैसे तो सुंदरी ऐसे ही दे देगी मुझे। अब तुम एक काम करो सुंदरी प्रधान, मुझे पच्चीस हज़ार लाकर दो। मैं उनके लिए काजू, बादाम और फलों की टोकरी उतरवाता हूँ।
बस फिर देर किस बात की है, ये ले पैसे।
वो सुंदरी प्रधान जिंदाबाद करते हुए वहाँ से निकल जाते हैं। दूसरी तरफ़ हरिया तोती के घर उसका पति तोताराम परेशान था।
क्या सोच रही हो?
मैं ये सोच रहा हूँ कि तू इस बार चुनाव मत लड़।
क्यों ना लड़ू चुनाव? मेरी बात हो गई है, सारा गाँव मेरे साथ है।
अरे दो बार तो मैं भी चुनाव लड़ चुका, देख हार के बैठा हूँ।
तुम हार गए, लेकिन मैं तो जीतूँगी।
अरे रहने दे, तू क्यों घर को बर्बाद करने पर तुली हुई है?
तुम कुछ भी कहो, मैं तो लड़ूँगी चुनाव और जीतूँगी भी।
तभी कालू आता है।
हरिया प्रधान जिंदाबाद।
हरिया प्रधान जिंदाबाद।
देखो, कालू खुद मेरी जय जयकार करते हुए आ रहा है और ये जिसके पीछे लग गया, वो तो जीत ही गया, समझो।
अरे तोताराम, क्या बात हो गई? दुखी क्यों हो? क्या बताऊँ तुझे, दो बार चुनाव लड़ा और हार गया। अब ये चुनाव लड़ने को कह रही है, बात ही नहीं मान रही मेरी। अब हार की बात करेगा तो हारेगा ही, जीत की बात कर जीत की, पीछे मुड़कर देखना छोड़ दे और आगे की तरफ़ बढ़।
कौन समझाए? ये तो पुरानी बात पकड़कर ही बैठे हैं। मैंने कहा जिसके साथ कालू हो, उसकी तो जीत ही होगी।
अब तुम्हें क्या बताऊँ, तीन तीन बार आ गए मेरे घर पर तीस हज़ार, चालीस हज़ार लेकर, कह रहे थे कि तुम बस चुनाव जितवा दो, पैसे चाहे कितने भी लग जाएँ।
तूने किसी को हाथों नहीं करी?
ऐसे कैसे हाँ कर देता, ऐसी गालियाँ दी, अगर तू सुनती तो तेरे कानों से खून आ जाता।
बिल्कुल सही किया तूने।
मैंने तो बोल दिया कि तू तीस लेकर आई है, चालीस तो हरिया मुझे ऐसे ही दे देगी।
इतने पैसे तो नहीं दे पाऊँगी।
कितने पैसे दे पाएगी?
बताओ जी।
क्या बताऊँ, पंद्रह हज़ार दे दे कालू को। ठीक है ठीक है, ये तो हमारे घर की बात है, बाकी के पैसे बाद में दे देना। और एक बात बता दूँ, ये पैसे मैं अपने लिए नहीं ले रहा, लोगों की खुशामद के लिए ले रहा हूँ, ताकि उनका वोट तेरे नाम पर डलवा सकूँ। मुझे क्या करना है पैसों का?
वोट के लिए तो हमने दारू मंगा रखी है।
अरे बेवकूफ़, जो दारू नहीं लेता, उनके लिए कुछ और मंगवाना पड़ेगा, बस ये पैसे उनमें ही खर्च करूँगा।
ठीक है, पैसे ले जा और दारू की बोतल भी ले जा और बना दे हमारे नाम का माहौल पूरे गाँव में।
कालू और जग्गू कालिया हरिया प्रधान जिंदाबाद करते हुए वहाँ से निकल जाते हैं। कुछ दिनों बाद बबली अपनी बहन से कहती है,
मुझे बाकी किसी से डर नहीं है, सिर्फ़ टुनटुनी से डर है। बिना पति के election लड़ रही है। गाँव के सारे मर्द पक्षी तो इसे ही वोट देंगे।
तुम फ़िक्र क्यों करती हो? वैसे भी ये अपने गाँव की है नहीं, ये इसके मामा का गाँव है, इसकी सीट तो कैंसिल ही कर देंगे।
वोटिंग का दिन आता है और गाँव में वोट पड़ते हैं।
सुनो गाँव वालों, हमारे अधिकारी जी ने वोटों की गिनती कर ली है, अब वह परिणाम की घोषणा करेंगे।
गाँव वालों, टुनटुनी 103 वोटों से आगे है और वह गाँव की प्रधान घोषित की जाती है।
टुनटुनी कालू सब नाचने लगते हैं।
गाँव वालों, हमें पंचायत बुलानी होगी, यह चुनाव गैर कानूनी हुआ है।
हाँ हाँ सही कहा तोताराम ने। ये चुनाव गैर कानूनी है, टुनटुनी तो इस गाँव की है ही नहीं। फिर ये चुनाव कैसे लड़ सकती है?
गाँव की चौपाल पर पंचायत बिठाई जाती है।
गाँव वालों, तोताराम का ये कहना है कि टुनटुनी इस गाँव में गलत तरीके से चुनाव जीती है, क्योंकि वह इस गाँव की है ही नहीं, इसलिए चुनाव दोबारा होंगे।
क्यों होगा दोबारा चुनाव? मैं प्रधान बनी हूँ, मुझे जिताने वाले गाँव के पक्षी ही है।
हम पागल हैं जो हमने चुनाव के लिए दस बीघा ज़मीन बेच दी।
मैंने कोई गैर कानूनी तरीका नहीं अपनाया है। चुनाव लड़ने जीतने के लिए मैं इस गाँव की हूँ। मेरा निकाह इस गाँव में हुआ है और इस हिसाब से मैं यहाँ चुनाव लड़ सकती हूँ।
किसके साथ हुआ है तेरा निकाह, हमें भी तो बता।
कालू से हुआ है मेरा निकाह, मैं झूठ नहीं बोल रही।
गाँव वालों, मेरी बात सुनो, ये चुनाव सही तरीके से हुआ है। क्योंकि प्रधान बनने के बाद किसी को अपनी कोठी बनवानी थी, किसी को फॉर्च्यूनर खरीदनी थी तो किसी को अपनी बेटी की शादी करनी थी। सबको सिर्फ़ अपने बारे में ही फ़िक्र थी। गाँव की भलाई की तो किसी को पड़ी ही नहीं थी। इसलिए मैंने इस गाँव की भलाई के लिए टुनटुनी से निकाह किया। सबके सामने बोलता हूँ, ये गाँव का काम करेगी और विकास भी करेगी। अगर ऐसा नहीं हुआ तो मैं खुद टुनटुनी से उसका इस्तीफा दिलवाऊँगा।
गांव वालों, मैं यहाँ पर बड़ी हुई हूँ, लेकिन मैंने हमेशा आप सबको गांव की टूटी सड़कों की वजह से परेशान होता हुआ देखा है। इस गांव में पांचवी क्लास के बाद कोई स्कूल नहीं होने की वजह से बच्चों को इतनी दूर पढ़ाई करने के लिए दूसरे गांव में उड़ता हुआ देखा है। मेरे मामू मुझे पढ़ाना चाहते थे, लेकिन हमारे गांव में कोई स्कूल नहीं था, जिस वजह से मैं आगे नहीं पढ़ पाई। और मैं नहीं चाहती कि हमारे गांव की आगे आने वाली पीढ़ी कम पढ़ी लिखी हो, खास तौर पर चिड़ियाएं, जिन्हें आप सब आगे की पढ़ाई के लिए दूसरे गांव नहीं भेजते।
गांव के सभी पक्षी कालू और टुनटुनी के लिए ताली बजाने लगते हैं और इस तरह टुनटुनी चिड़िया जंगल के प्रधान बन जाती है और कालू की टुनटुनी से शादी हो जाती है।